अस्सलाम वालेकुम, Instrument Solutions चैनल से मैं हूँ तुहिन। तो आज open and close loop control system के बारे में आपको अच्छा से समझाने के लिए ट्राई करूँगा। तो इधर सामने देख रहे हैं, मैं एक ड्राफ्ट बना के रखा आपको अच्छा से समझाने के लिए। तो इसका पहले हम लोग को मालूम होना चाहिए हमारा कंट्रोल सिस्टम कितना टाइप का रहता है। तो नॉर्मली हमारा कंट्रोल सिस्टम दो टाइप का होता है, एक है ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम और एक है क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम। तो ये open and close loop control system को आपको अच्छा से समझाने के लिए मैं ट्राई करूँगा। तो चलिए हमारा आज का वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो पहले आपको ओपन लूप सिस्टम देखा रहा हूँ। देखिए ओपन लूप सिस्टम एक सिंपल प्रोसेस है, मतलब आप एक इनपुट दे रहे हैं, फिर वो इनपुट प्रोसेस हो रहा है, देन प्रोसेस होके वो आपको आउटपुट दे रहा है। तो ये हो गया हमारा ओपन लूप सिस्टम। सपोज मान लीजिए एक कंट्रोल वाल्व, इसमें आप 50% या 60% या 100% कमांड दिया। कमांड देने के बाद ये कमांड हमारा पोजिशनर में आया, आने के बाद इधर प्रोसेसिंग होके ये हमारा वाल्व को 50% या 100% ओपन कर दिया। फिर ओपन करके ये आपको आउटपुट भेज दिया, जो हमारा वाल्व अभी 100% या 50% ओपन हो गया। तो ये हो गया हमारा ओपन लूप सिस्टम। जस्ट एक सिंपल प्रोसेस है, आप उसको इनपुट दिया, वो प्रोसेस होके आपको आउटपुट भेज दिया, बस ये हो गया हमारा ओपन लूप सिस्टम। तो चलिए अभी क्लोज लूप सिस्टम को आपको दिखाता हूँ। तो क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम क्या है, देखिए हम लोग एक इनपुट दे रहा हूँ, फिर वो हमारा प्रोसेस हो रहा है, देन प्रोसेस होके हमारा आउटपुट दे रहा है। जैसा हमारा ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम में भी था, इसमें भी ऐसा ही होगा, लेकिन इसमें उसी आउटपुट से एक फीडबैक लेता हूँ, देन फीडबैक लेने के बाद ये एरर कैलकुलेट करेगा, देन एरर कैलकुलेट करने के बाद हमारा इनपुट में कंट्रोल कर सकता हूँ। तो ये हो गया हमारा क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम। हम लोग एक इनपुट दिया, इनपुट देने के बाद वो प्रोसेस हुआ, फिर वो आउटपुट दिया, फिर उसी आउटपुट से हम लोग एक फीडबैक लिया, देन फीडबैक लेने के बाद वही फीडबैक हम लोग को एरर कैलकुलेट करके दे रहा है, फिर वही एरर से हम लोग इनपुट को कंट्रोल कर रहा हूँ। तो चलिए मैं एक ग्राफ बना के आपको दिखाता हूँ, फिर आपको समझाने के लिए अच्छा होगा। तो देखिए ये हमारा एक टैंक है, ये टैंक का ऊपर से एक लाइन रहेगा जिसमें से हम लोग टैंक को फिलिंग कर सकता हो। तो यही लाइन पे एक कंट्रोल वाल्व रहेगा, ये कंट्रोल वाल्व में हम लोग डीसीएस से इसको कमांड दे रहा हूँ, फोर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट। फिर ये कंट्रोल वाल्व में पोजिशनर में कमांड आने के बाद ये प्रोसेस हो रहा है। देन प्रोसेस होके यही पोजिशनर फिर हमारा डीसीएस में ये आउटपुट भेज रहा है, जो वो फोर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट ओपन हो गया। तो ये हमारा ओपन लूप सिस्टम हो गया। अभी क्लोज लूप क्या है देखिए, ये जो हमारा टैंक है, ये टैंक में हमारा एक लेवल ट्रांसमीटर लगा रहेगा। मीन्स हमारा टैंक का लेवल कितना है ये बता देगा हमारा ये लेवल ट्रांसमीटर। तो ये लेवल ट्रांसमीटर में दो टैपिंग आएगा, एक है एचपी एक है एलपी। एचपी वाला आएगा हमारा टैंक का नीचे से और एलपी वाला टैपिंग आएगा हमारा टैंक का ऊपर से। तो अभी हम लोग ये आउटपुट से एक फीडबैक ले लूँगा कि हमारा ये जो टैंक है, ये टैंक का लेवल सपोज सिक्सटी परसेंट मेंटेन करना है। तो ये लेवल सिक्सटी परसेंट का ऊपर चला जाएगा, मान लीजिए सेवेंटी परसेंट हो गया।
तो ये टेन परसेंट ज़्यादा अभी आ गया हमारा टैंक में। ये टेन परसेंट का जो एरर है, ये एरर कैलकुलेट कर देगा हमारा ये लेवल ट्रांसमीटर। देन ये लेवल ट्रांसमीटर हमारा कंट्रोल वाल्व को एक सिग्नल भेजेगा जो हमारा।
टैंक का लेवल टेन परसेंट ज़्यादा हो गया। देन उसी टाइम हमारा कंट्रोल वाल्व बंद हो जाएगा। फिर ये लेवल फिर से कम होने के बाद मीन्स फिफ्टी परसेंट हो गया। देन फिर ये level transmitter ten percent error calculate करके हमारा कंट्रोल वाल्व को भेजेगा। देन कंट्रोल वाल्व फिर से ओपन हो जाएगा।
तो
तो ये जो क्लोज लूप सिस्टम है ये ऑटोमेटिक कंट्रोलर पे काम करता है। मीन्स हमारा एक पीआईडी कंट्रोलर रहेगा, ये पीआईडी कंट्रोलर का थ्रू होके ही ये काम करता है। लेकिन ये लेवल ट्रांसमीटर ही हमारा कंट्रोल वाल्व को कंटिन्यूअसली सिग्नल प्रोवाइड करेगा। तो ये हो गया हमारा open and close loop control system का प्रोसीड्यूर है। एक्चुअली बहुत ही सिंपल प्रोसीड्यूर है। तो ठीक है, मेरा लगता है आज का वीडियो में open and close loop control system कैसे काम करते हैं ये आपको अच्छा से समझा दिया। तो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक दे के मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को ज़रूर ऑन कर दीजिए। फिर मेरा नेक्स्ट वीडियो वो भी आपको मिल जाएगा। और कुछ क्वेश्चन होगा तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। धन्यवाद।